बागवान साथियों, नमस्कार। मैं Dimple Panjta, member board of management doctor Y S Parmar university Nauni, Solan. जैसा कि आप सभी लोगों को ज्ञान ही है, आज का जो हमारा ये लाइव सेशन रहेगा वो एक खास विषय पर चर्चा के लिए जोड़ा गया है। आप लोगों से मैं अपनी सोच, समझ और हमें क्या लगता है और हमारा क्या पक्ष होना चाहिए, सही, गलत, अच्छा, बुरा, पॉजिटिव, नेगेटिव, हमें सब चीज़ें देखनी पड़ेगी। तो जो आज का जो हमारा चर्चा का विषय रहेगा वो रहेगा universal carton, क्योंकि आजकल आप सोशल मीडिया के माध्यम से देख ही रहे होंगे कि काफ़ी चर्चा चली है, चाहे प्रिंट मीडिया हो, चाहे आपका लाइव के माध्यम से हो, और सरकार का भी, और स्पेशली हमारे हॉर्टिकल्चर मिनिस्टर का भी काफ़ी फोकस रह रहा है universal carton पे। तो आज हमें चर्चा करने की आवश्यकता क्यों पड़ी, क्योंकि बहुत सारे मैसेजेस और फ़ोन कॉल्स मुझे आए कि आप भी अपना पक्ष रखें, आप क्या सही सोचते हैं, क्या गलत सोचते हैं। वैसे तो हमने पिछली सरकार में भी अपने विचार रखे थे और रिटर्न के माध्यम से दिए थे। सरकार की अपनी अपनी प्रॉब्लम्स हो सकती है, इम्प्लीमेंटेशन में करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, क्योंकि सरकार एक ऐसा सिस्टम है जिसको हर चीज़, हर कदम को फूक फूक के रखना पड़ता है। तो ज़रूरत क्यों है इसके चर्चा के लिए, क्योंकि आजकल आप देखेंगे सोशल मीडिया के माध्यम से सभी लोग अपना विचार साझा करते हैं, और अच्छी बात भी है कि क्योंकि सोशल मीडिया उनका अपना प्लेटफॉर्म है और पर्सनल अकाउंट है, आप कुछ भी लिख सकते हैं जो भी आपको सही लगे, ज़रूरी नहीं वो सोच मिले ही सबकी। तो बागवान साथियों, आज हम बात करते हैं universal carton पे। सबसे पहले हमारे को ये देखना पड़ेगा कि universal carton क्या सही है या गलत है, अगर हम इस ओर जाते हैं। तो बागवान साथियों, यहाँ पर दोनों चीज़ों की बात होगी, पॉजिटिव और नेगेटिव। सबसे पहले हम पॉजिटिव बात करेंगे, क्योंकि हम खुद भी पॉजिटिव लोग हैं। तो वैसे तो universal carton एक बहुत अच्छी पहल है सरकार के द्वारा या लोगों की जो इसकी डिमांड कर रहे हैं कि आपको universal carton के अंदर सेब बिकना चाहिए। ये एक बहुत ही बढ़िया और सराहनीय कदम है। इसका पॉजिटिव एक है कि आप एक्स्ट्रा ग्रेडिंग नहीं कर पाएंगे, इसके फायदे, और सेम पैकिंग में माल जाएगा और सर इस सब चीज़ों के दाम तय हो सकते हैं।
ये तो इसकी एक अच्छी चीज़ है कि आप ओवरवेट से बच जाएँगे, फ्रूट डैमेज होने से बच जाएगा आपका जो एक्स्ट्रा एडिंग करते हैं हम लोग अपने कार्टन में। और ये बहुत सारी कंट्री में चलता भी है, इसी पे काम होता है, बहुत सारी जगह टेलीस्कोपिक भी होता है। तो ये कुछ ऐसे महत्वपूर्ण बातें थी जो इसके पॉजिटिव दर्शाता है। अब बात आती है इसके नेगेटिव की, और अगर पर्सनली मैं अपने एक्सपीरियंस से बताऊँ तो मुझे ज़्यादातर नेगेटिव लगते हैं। वो क्या-क्या है वो मैं आपसे आज साझा करने के लिए ही लाइव जुड़ा हूँ। सबसे पहली बात है universal carton की जो नेगेटिव जाएगा वो ये है कि जिन देश में, जिन कंट्री में universal carton का स्टैंडर्ड है, आप एक बार उनकी स्टैंडर्ड ऑफ क्वालिटी देखिए, उनका क्वालिटी का स्टैंडर्ड बहुत ही आला दर्जे का है एक। और उसी के बनिस्बत अगर हम देखें तो हमारे यहाँ पर क्वालिटी का स्टैंडर्ड बहुत ही लो है। बात खाने की नहीं हो रही, बात टेस्ट की नहीं हो रही, बात हो रही है हमारे कलर, साइज दोनों की। न्यूट्रिशन पे मैं बात नहीं करूँगा क्योंकि न्यूट्रिशन का मुझे ज्ञान नहीं कि हमारे में ज़्यादा, उनमें ज़्यादा या इक्वल है या हमारा उनसे बेहतर है, वो सेकेंडरी बात है। मगर इतना ज़रूर है कि हमारा सेब उनसे टेस्टी ज़रूर है, चाहे हम रॉयल की बात करें या ग्रैनी स्मिथ की बात करें या हम गाला की बात करें। क्वालिटी स्टैंडर्ड, यहाँ पर सरकार को और हम सबको ये सोचना पड़ेगा कि हमारा क्वालिटी स्टैंडर्ड क्या है। दूसरा कि जो कार्टन के दाम है क्या वो घटेंगे या बढ़ेंगे, क्योंकि थिकनेस बढ़ानी पड़ेगी कार्टन में, क्या रेट उतने ही रहते या उससे ऊपर जाते? तो ये एक बड़ा क्वेश्चन मार्क है जो स, हम सब लोगों को सोचना चाहिए और समझना चाहिए। दूसरी बड़ी बात आती है कि क्या पर केजी का दाम सरकार तय कर पाएगी? अगर पर केजी के हिसाब से सेब बिकता है, जिसकी चर्चा भी चल रही है, तो क्या फिक्स प्राइस और जो लोएस्ट प्राइस है वो निर्धारित हो पाएँगे। जब आप पर केजी के हिसाब से जाएँगे तो हमारे को सबसे नीचे का दाम तय करना बहुत ही जरूरी है लोअर साइड पे, क्योंकि हमारा जो क्वालिटी स्टैंडर्ड है उसमें अभी सिर्फ 20 टू 25 ही परसेंट हम प्रीमियम क्वालिटी का एप्पल प्रोड्यूस कर पाते होने, हद से हद 30 परसेंट, बाकी हमारा क्वालिटी ऑफ स्टैंडर्ड डाउन है। अब दूसरी बात है, अगर ये तय नहीं कर पाएँगे पर केजी का रेट, तो क्या आड़ती और लदानी आपको उचित दाम देंगे? कहीं ऐसा ना हो जाए कि एक सिस्टम बन जाए कि एक फिक्स प्राइस पे ही काम हो या स्लैब रखा जाए हजार से लेकर बारह सौ का, क्योंकि हमारा जो खर्चा, जो हमारा सिस्टम है, अगर आप ग्रेडिंग लाइन की बात करते हैं तो जो प्राइस 200 से 220, 30 या कहीं 250 तक चले गए, वो मुझे नहीं लगता कि वो डाउन किए जाएँगे। क्या सरकार उस पर भी रोक लगा पाएगी? दूसरी चीज हम सबको और सरकार को सोचना होगा कि जो हमारा लेबर है, हमारी लेबर है, क्या वो अपने दाम घटाएगी, चाहे वो पेटी भरने के है, चाहे आपके ढुलान के है। क्योंकि अभी भी आप देखेंगे कि बहुत सारी जगह ऐसी है हमारी जहाँ रोड की फैसिलिटी नहीं, जहाँ ढुलाई का कार्य होता है। क्या वो रेट उतने ही रहेंगे? और जो तीसरी एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात रहेगी वो रहेगी जो माल भाड़ा है हमारा, चाहे हम पिकअप में लेते हैं चाहे हम ट्रक्स में लेते हैं, क्या वो माल भाड़ा पर केजी के हिसाब से या पर बॉक्स के हिसाब से सरकार के द्वारा फिक्स किया जाएगा? और अगर मैं प्रैक्टिकली बात करूँ तो शायद नहीं। आज भी आप देखेंगे जो भी हमारे ट्रक ऑपरेटर यूनियंस है, वो उसके तहत हमारे डीसी साहब या प्रशासन जो भी अपने रेट निर्धारित करता है। जहाँ पर, जहाँ मैं, मेरा ऑर्चर्ड है, यहाँ से शायद मान लो चंडीगढ़ का किराया अगर साठ रुपये निर्धारित है या पैंसठ रुपये निर्धारित है या सत्तर रुपये निर्धारित है, मगर जब हम उसी बॉक्स को हम अपनी पिकअप में भेजते हैं तो कहीं ना कहीं वो हमारे को सौ रुपये या एक सौ दस रुपये या कई बार एक सौ बीस रुपये तक पड़ जाता है। आज से पहले भी रूल थे, मगर क्या वो इम्प्लीमेंट हो पाएँगे धरातल पे? अगर ये तीनों चीजें नहीं होती है तो कहीं ना कहीं हमारा जो खर्चा है वो बढ़ जाएगा पर बॉक्स के हिसाब से। दूसरे एक चुनौती रहेगी कि जब universal carton पे हमारा सेब बिक्री के लिए जाएगा तो जो खरीदार है और जो आड़ती है, वो एक एक दाने की क्वालिटी स्टैंडर्ड चेक करेंगे। डेफिनेटली चेक करेंगे। एक एक दाना देख। अभी क्या होता था कि हमारी कुछ कमियाँ उस टेलीस्कोपिक कार्टन में दब जाती थी। थोड़ा सा झिरीदार हमारा एडजस्ट हो जाता था या थोड़ा दाग वाला एडजस्ट हो जाता था। तो कहीं ना कहीं ये सारी ही चुनौतियाँ हमारे सामने हैं। आज आप देखेंगे कि सभी लोग अपने विचार रख रहे हैं। कई लोग देखा देखी में कि सच में ही बहुत है। मुझे लगता है कि 90 परसेंट ऐसे फार्मर हो गए या 80 परसेंट तो कम से कम हो गए जो शायद इतना डीपली ना सोचे कि सच में इसके फ़ायदे हो गए या नुकसान हो गए। तो ये सारी चीज़ें थी जिस पे हमारे को सोच विचार करने की आवश्यकता है। अब बात आती है कि भाई हम क्या सोचते हैं या मैं क्या सोचता हूँ, मेरा क्या विचार है, और डिसएग्री भी कर सकते हैं आप लोग मेरे विचार से। तो मेरा ये मानना है कि सबसे पहले सरकार को अपनी एजेंसीज के साथ, चाहे हमारी नॉन यूनिवर्सिटी है, हमारा विभाग है, इन सब के साथ मिलके एक पूरे प्रदेश के अंदर एक मुहिम चलानी पड़ेगी कि क्वालिटी स्टैंडर्ड कैसे बढ़ाया जाए हमारे फार्मर का। ये रिपोर्ट चेक की जाए कि क्या सच में हमारे पास क्वालिटी है। और दूसरी बड़ी बात, ये डिमांड कौन कर रहे हैं? universal carton पे ज़्यादा फोकस किसका है? ये बड़ी प्रैक्टिकली बात है। बहुत सारे मेरे फ्रेंड जो जुड़े होंगे, जो मुझसे डिसएग्री करेंगे, तो आप सिर्फ़ हमारे विचार सुनिए, आप रिएक्ट ना कीजिएगा कि भाई मैं गलत बोल रहा हूँ, मेरी विचार गलत है। तो मैक्सिमम जो मैंने अभी तक देखा, आप लोग भी देख पाएँगे, आप प्रैक्टिकली लोग हैं सारे, आप भी देखिए जरा, जो भी ये universal carton की डिमांड करे वो कुछ सिलेक्टिव पर्सन है। वो कैसे कैसे लोग हैं, वो गलत लोग नहीं है, वो बहुत बढ़िया लोग हैं, अच्छे ऑर्चर्डिस्ट है, मगर कुछ प्रैक्टिकली बातें कर लेते हैं हम। एक वो लोग जो कि दो हजार ढाई हजार से ऊपर के ग्रोवर है और जिनका एक जगह पे ऑर्चर्ड है, स्कैटर्ड लैंड नहीं है, कंसोलिडेटेड प्लॉट है उनका या ऑर्चर्ड है उनका। क्यों वो क्यों डिमांड करे? क्योंकि वो बड़े धीरे धीरे, बड़े ग्रोवर है, धीरे धीरे आराम आराम से सेब तोड़ते हैं। जैसे मान लो एक पौधा है, उससे एक बैग तोड़ दिया और एक एक बैग करके थिनिंग देते हैं और लगभग वो 12 से 15 थिनिंग देते हैं अपने बगीचों में, जिससे उनकी क्वालिटी में सेब तोड़ने में भी समय लगता है और क्वालिटी भी इंप्रूव होती है।
एक दूसरे वो लोग जो सेवन थाउज़ेंड ऑलमोस्ट सात हज़ार की हाइट से ऊपर के ऑर्चर्ड के जो ग्रोवर है, वो डिमांड कर रहे हैं। बिल्कुल उनकी सही जायज़ बात है। क्यों? क्योंकि उनके पास अभी इन्वायरमेंट है, उनका क्वालिटी स्टैंडर्ड हायर साइड पे है। इसीलिए वो universal carton की डिमांड कर रहे हैं। और अब बात आती है कुछ ऐसे लोगों की जो इससे हटके है, जिसको आप आप लोग किसान लीडर या दूसरे जिनको राजनीति का शौक है या जो राजनीतिक जुड़े हुए लोग हैं, जब सरकार आती है तो वो राजनीतिक लोग विपक्ष में आ जाते हैं, पैदा हो जाते हैं, और जब उनकी सरकार आती है तो वो सरकार के साथ खड़े होके फिर दूसरी पार्टी वाले जो भी राजनीति का समीकरण है वो आपको सबको पता है, वो लोग डिमांड करें। उसके पीछे का मुझे भी एक रीजन लगा कि वो लोग क्यों डिमांड करें, क्योंकि जो राजनीतिक लोग होते हैं वो कहीं ना कहीं हर चीज में राजनीति करना चाहते हैं, किसी भी छोटी से, क्योंकि वो हेडलाइन में बने रहना चाहते हैं। अगर कभी चेंज आया तो क्या आ, हम उनका नाम लिया जाएगा कि किसने पहल की थी सबसे पहले universal carton की और लागू करने की। कुछ चीजें बड़ी प्रैक्टिकली है, क्योंकि हमारा देश बड़ा अलग है, क्योंकि यहाँ रूल अच्छे के लिए नहीं बनते, तोड़ने के लिए बनते हैं। जब भी आप कोई रूल बनाएँगे तो वो डेफिनेटली कहीं ना कहीं हिट होगा और टूटेगा। अब बड़ी बात आती है कि अगर हम हिमाचल प्रदेश के अंदर universal carton लागू करते हैं, एक और चुनौती हमारे सामने आएगी। क्या हमारे से लगता स्टेट उत्तराखंड और दूसरी स्टेट कश्मीर, जहाँ से बहुल क्षेत्र है, क्या वो भी universal carton अडॉप्ट करेंगे? अगर वो लोग टेलीस्कोपिक पर रहे और हम universal carton पे आए तो कहीं ना कहीं हमारी अपनी जो पहचान है टेलीस्कोपिक की, वो कहीं ना कहीं खत्म हो जाएगी और हम कंपिटिट नहीं कर पाएँगे, क्योंकि मनोपली किसकी चलनी है? आड़ती और लदानी की। अब बात आती है, इसी में जोड़ना चाहूँगा एपीएमसी एक्ट की। जो एपीएमसी एक्ट है उसको कोई भी सरकार छूना नहीं चाहती, बनाई जिस मर्जी ने होगा, मगर उसको लागू नहीं करना चाहती। जब लागू करेगी तो बहुत सारी अच्छी चीजें भी आएगी और बहुत सारी डेंजर चीजें भी आएगी, डेंजरस जो होगी। जिन लोगों ने पढ़ा होगा काफी हद तक अपना एपीएमसी रूल, तो उसके तहत प्रॉब्लम्स भी बहुत आनी। कुछ ऐसी मोटी मोटी चीजें मैं बताना चाहूँगा कि सेब जो हमारी आर्थिकी है, जब वो बिक्री के लिए मंडी में जाता है, आपको पता है गलत आता है और एकदम रश हो जाता है। अगर आड़ती सेम डे पेमेंट नहीं करता है शाम तक तो <clears throat> तब तक गेट पास इशू नहीं होगा और उसके बाद एपीएमसी एक्शन में आके उसकी माल की बोली लगाएगी और स्वयं बिक्री कराएगी। अब दूसरी बड़ी बात है कि क्या एपीएमसी के पास ऐसे लदानी होंगे जो वहाँ पर बिक्री कर पाएगी उस माल की? भुगतान की बात नहीं हो रही, अभी बिक्री की बात हो रही है, क्या वो कर पाएँगे? दूसरा, मान लो बहुत सारे लोग ऐसे रह जाते हैं जिनका माल बिक्री के लिए रह जाता है, क्या इतना मैनेज कर पाएगा एपीएमसी? क्या इतनी मैन पावर है? क्या ये प्रैक्टिकली है ये बातें कर पाएगा ऐसा? और क्या एक आड़ती जिनको लाइसेंस दिए एपीएमसी में, क्या हर आड़ती इतना संपन्न है? या वो खरीदार जो यहाँ आता है वो इतना संपन्न है कि शाम को ऑन बिल्कुल टेबल पे पेमेंट होगी? ये बहुत अच्छी बात है कि फार्मर को पैसे मिलने चाहिए, डूबते हैं बहुत सारे आड़ती, खाते हैं पैसे, मगर क्या ये पॉसिबल है? अगर ये प्रैक्टिकली नहीं है तो मुझे लगता है कि सरकार को इस विषय पर गंभीरता से विचार करना चाहिए। अब बड़ी बात आती है एक six plus one, seven plus one, eight plus one, ये सारी चर्चा चलती। तो बागवान साथियों, मैं एक चीज बताना चाहूंगा, मैंने आज तक का मेरा एक्सपीरियंस उन्नीस सौ छियानवे से लेकर रहा है मार्केटिंग का, हर मार्केट में मैं जाता हूं। मैंने सिर्फ ढली मंडी में एक कोटखाई के बागवान, सिर्फ एकमात्र एक ऐसे बागवान मेरे सामने जो हुआ जिन्होंने लार्ज भी सिक्स लेयर, स्मॉल भी सिक्स लेयर, एक्स्ट्रा स्मॉल भी सिक्स लेयर जो भरते थे, और बाकी मुझे नहीं लगा कि इस मार्केट में कोई भरता होगा या दो चार लोग और होंगे। अब बात आती है कि जो ये six plus one, seven plus one, eight plus one जो भी चलता है, ये क्यों पड़ा? कुछ चीजें हमारे को अपने ऊपर भी देखनी चाहिए, हमारी कमियां। जहाँ क्वालिटी स्टैंडर्ड जिस कंट्री में, चाहे अमेरिका की बात करें, वो बिल्कुल इतना छोटा सेब प्रोड्यूस नहीं करते। सबसे बड़ी बात यह है कि वो इतना छोटा सेब प्रोड्यूस ही नहीं करते हैं जिसको हम बेचते हैं। वो एक रिजेक्टेड एप्पल होता है जिसको हम कार्टन में भरते हैं। पूरी इंडस्ट्री बदनाम की गई six plus one, seven plus one और एट प्लस वन की। आपको पता है उसके अंदर सेब कौन सा जा रहा है। हमें इस पे नहीं जाना है कि आड़ती लूट रहा या खरीदार लूट रहा, कोई नहीं लूट रहा। ठीक है, अगर वो पैसे कमा रहा, क्या आपको ये भी पता है कि फसल खराब भी होती होनी, हम हम ही लोग कुछ ना कुछ गलत सेब भी भरते होने जिससे आगे खरीदार को नुकसान भी होता होना। हमें ये सोचना चाहिए। बहुत छोटा सेब हम उसको एक्स्ट्रा लेयर में डालते थे। अब बात आती है कि सही है कि गलत है। मुझे ये लगता है कि कुछ चीजें अगर लॉ के अनुसार नहीं चलेगी तो फार्मर एंड पे जो फार्मर करना चाहता है, वो कहीं ना कहीं सही भी है। उसकी बदौलत उसका पेटी का खर्चा बच रहा है, किराया बच रहा है, कार्टन का आपको पता है, आज मुझे नहीं लगता कि चार सौ के आसपास छूटता होना, किराया भाड़ा भरान दो ढाई सौ का भरान पड़ जाता है, सौ रुपये से एक सौ दस रुपये का आपका कार्टन का खर्चा आ जाता है एक किराया किराया जो देता है मंडी तक पहुँचने का, फिर आड़तियों की कमी मंडी का खर्चा जो भी है, सारा जोड़ के कहीं ना कहीं वो तीन चार सौ रुपये पर तक पहुँच जाता है। अब बात आती है एक अच्छे सुझाव की कि क्या हम क्या अच्छे सुझाव दे सकते जो मैं भी समझता हूँ। मुझे ये लगता है कि सरकार को जो हमारा क्वालिटी एप्पल है फ़र्स्ट ग्रेड का, उसको आप universal carton, गिफ्ट पैक किसी में भी भर सकते हैं। मुझे लगता है कि जो बी ग्रेड हमारा छोटा एप्पल सेपरेटर से नीचे जो भी सेपरेटर और सेपरेटर से नीचे का जो भी छोटा दाना है वो मंडी में बिक्री के लिए नहीं आना चाहिए। उसको सरकार ले, चाहे उसको प्रोसेस करे, चाहे प्रोसेस करे, चाहे आप उसको पर केजी के हिसाब से प्रैक्टिकल चीजें, आप छोटा सेब B grade of variety like जैसे रेड गोल्डन वगैरह हमारे सेब होते हैं, उसको क्यों ना क्रेट में वजन के हिसाब से ही बिक्री के लिए डाला जाए। उसको सरकार ले, जैसे अभी सी डी ग्रेड का सी ग्रेड का सेब लेती है, तो बी ग्रेड और ऑफ वैरायटी या छोटा सेब प्रोसेसिंग में जाए तो ज्यादा बेहतर होगा, मुझे ये लगता है। अगर आपका 240 दाना तक या 210 दाना तक मंडी में जाता है तो कहीं ना कहीं वो अच्छे दाम लेता है। उसके बाद एक और चीज हो सकती है कि अगर आपको पर केजी के हिसाब से बिकना है, एपीएमसी ने हर आड़ती के पास एक फड़ अलॉट किया गया होता है। जब आप उस फड़ पे जाते हैं तो क्या एपीएमसी वहाँ पर एक इलेक्ट्रिक कांटा नहीं लगा सकती? जब वो एक इलेक्ट्रिक कांटा वहाँ पर हर फड़ पे होगा तो जो खरीदार ग्रोवर आता है, large medium small extra small six layer seven layer six plus one, जो भी सेब आएगा वो पहले तोला जाएगा, उसके ऊपर वेट लिखा जाएगा और उसके बाद वो सैंपल लगते हैं जैसे फड़ के ऊपर लगते हैं। तो उसके बाद जब वहाँ पर बोली लगेगी बिक्री की, अभी क्या लगती है, पाँच सौ रुपये, छह सौ रुपये, छह सौ पचास, सात सौ, आठ सौ, आठ सौ पचास, नौ सौ, सौ के हिसाब से बोलियाँ लगाई जाती है। तो क्यों ना वहाँ पर जो बोली लगाई जाए वो पर केजी के हिसाब से क्यों ना लगाई जाए।
अगर पर केजी के हिसाब से लगानी है, मान लो मैं एक ग्रोवर हूँ, मैं सिक्स प्लस वन भरने वाला हूँ, हर पेटी सिक्स प्लस भरने वाले वाला हूँ। एक दूसरा फार्मर है जो फाइव लेयर भर रहा है या फोर लेयर में पेटी ला रहा है, तीन टाइप के हो गए। और चलो एक छोटा ग्रोवर भी आ गया, वो अपना बक्सा भी डालेगा और बिक्री होगी पर केजी। जब बिक्री पर केजी होगी तो मुझे लगता है कि ये universal carton का झगड़ा ही खत्म हो जाएगा। और आज हमारी कंपटीशन है, ये नए दौर का कंपटीशन है कि आप आ, मेरा इतना ऊपर बिका, मेरा इतना ऊपर बिका, मेरी इतनी की पेटी बिकी, तो ये तो कंपटीशन है, ये तो हर समाज में है, हमारी इंडस्ट्री में भी है, आप इसको नहीं रोक सकते। मगर जब आप पर केजी के हिसाब से बिक्री शुरू करेंगे तो मुझे लगता है जो दो चार रुपए का फर्क पड़ेगा या पाँच दस रुपए का फर्क पड़ेगा, ये इतने मायने नहीं रखेगा किसी भी फार्मर के लिए। तो मुझे ये लगता है कि अगर पर केजी के हिसाब से बिक्री करनी है, कार्टन जो मर्जी है, चाहे यूनिवर्सल है चाहे आपका टेलीस्कोपिक है, आप किसी में भी बिक्री की। अब बात आती है उन लोगों की जिनके पास क्वालिटी स्टैंडर्ड है। तो बागवान साथियों, आप समझिए, बहुत सारे लोग जुड़े, अगर आपके पास इतनी बेहतर क्वालिटी है तो आपके पास तो ऑलरेडी फाइव के जी और टेन के जी का बक्सा अवेलेबल है, आप उसमें बिक्री कीजिए अपने प्रीमियम एप्पल को। अभी हमारे जो हिमाचल के अंदर से पैदा कर रहा है, इतनी एडवर्स कंडीशन में पैदा किया जा रहा है, आप देखेंगे इन्वायरमेंट के हालत, आप देखेंगे हमारी क्वालिटी। आज भी हम 105 साल के बाद एक ही रॉयल पेटी के टेस्ट के आधार पर बढ़िया, मगर कलर नहीं आता है। क्या आपने उन फार्मर का सोचा जो लगभग 60 से 70 परसेंट ऐसी कम्युनिटी है एप्पल के अंदर जो मुझे लगता है 500 से 700 पेटी के अंदर है या 1000 बॉक्स से नीचे काम करते हैं, क्या उनकी क्वालिटी बन पाएगी? और दूसरी बड़ी बात है, क्या सरकार पूरे देश में एक साथ universal carton लागू करने का मादा रखती है? अगर मादा रखती है तो सरकार, प्रदेश सरकार को सबसे पहले सेंट्रल गवर्नमेंट से बात करनी चाहिए कि क्या पूरे देश में ये लागू हो सकता है। अगर स्टेट की बात हम करें तो उत्तराखंड लगता हमारा क्षेत्र है और कश्मीर एक स्टेट है हमारी, क्या उनके साथ ऐसा गवर्नमेंट का अलायंस हो सकता है कि सभी जगह एक साथ सेम पैकेज मटेरियल हम पैदा करवाए और उपलब्ध करवाए? क्या फार्मर को उसके बिक्री के लिए नॉर्म्स बना सकती है? सरकार को ये सारी चीजें सोचनी और समझनी चाहिए। हर पहलू को, हमारे अच्छे पहलू और बुरे पहलू दोनों को देखना चाहिए।
एक और बड़ी बात आएगी, जो हमारा प्रदेश है या हमारा देश है, अभी आप देखेंगे यहाँ पर वक्त बिकता है, वक्त। जिसने समय से सेब तोड़ा उसने पैसे कमाए, जो लेट हुआ वो पैसे नहीं कमा सकता। अब बड़ी बात आती है कि ऐसा सिस्टम क्यों है? तो सरकार को, कोई भी सरकार है, पिछली सरकार से भी हमने बहुत बार बात की, हॉर्टिकल्चर मिनिस्टर से बात की थी पिछली बार, मगर उन्होंने नजरअंदाज कर दिया, बात सुनने से मना कर दिया, जिसका खामियाजा उनको सरकार गवा को गवाना पड़ा अपनी प्रदेश में। अब बात आती है इस सरकार की। अगर सरकार एप्पल इंडस्ट्री को, हॉर्टिकल्चर सेक्टर को उठाना चाहती है तो सबसे पहले इसको एक इंडस्ट्री के रूप में देखना पड़ेगा सरकार को, और यहाँ पर इन्वेस्ट करना पड़ेगा। जब आप इन्वेस्ट करेंगे तो हमारे कोल्ड रूम्स, कोल्ड चेन्स, सारे सिस्टम पैदा होगा, पर केजी का सिस्टम पैदा होगा। पूरी दुनिया में, शायद हमारे देश के अंदर ऐसा होता है, सेब फार्मर सुबह तोड़ने लगता है, शाम को अपनी मंडी से बेच के आता है फ्रेश एप्पल। जबकि सरकार को ऐसी फैसिलिटी होनी चाहिए, अगर आपने डिमांड एंड सप्लाई की चेन को समझना है और ये जो फ्लक्चुएशन है मार्केट का, उसको कंट्रोल करना है, सबसे पहले सेब टूटने के बाद स्टोर में जाएगा, उसके बाद वो बिक्री के लिए मंडी में जाएगा डिमांड के अनुसार। क्या ऐसी फैसिलिटी हमारे फार्मर के लिए गवर्नमेंट उपलब्ध करवा सकती है? अगर ऐसी फैसिलिटी उपलब्ध करवा सकती है तो आप थैले में सेब खरीदिए, तोड़िए, बेचिए, क्रेट में तोड़िए, बोरी में बेचिए, कार्टन में बेचिए, किसी मर्जी में बेचिए, जितने मर्जी वजन के हिसाब से बेचिए, तो शायद सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। कुछ चीजें बड़ी प्रैक्टिकली सरकार को सोचनी होगी। अभी के सिनेरियो में अगर हम बात करें तो मुझे यह लगता है कि हमारा फार्मर कहीं ना कहीं सफर करेगा। एपीएमसी एक्ट के तहत हर फल केजी के हिसाब से बिकना चाहिए, बिल्कुल हम आपकी बात से सहमत हैं, केजी के हिसाब से बिकना चाहिए, मगर वो यूनिवर्सल ही कार्टन के अंदर बिकेगा ऐसा तो शायद एपीएमसी रूल में नहीं लिखा गया है, एक्ट में भी नहीं लिखा गया, ऐसा कहीं भी नहीं लिखा गया है। क्या एक पॉलिसी पूरे देश के लिए अप्लाई हो सकती है, सेम पॉलिसी?
क्रेट में हो, जैसे अंगूर आते हैं हमारे, आम आप देखिए कि उसका एक अलग से बक्सा होता है, या हम चेरी का बक्सा देखते हैं, भले उसको हमने बड़ा बड़ा कर दिया, मगर वो बिक्री तो केजी के हिसाब से होती है। साढ़े सात सौ ग्राम की भी आता है, केजी का भी आता है, दो किलो का भी आता है, पाँच किलो का भी आता है, इससे ऊपर नहीं भरा जाता है। हाँ ये ज़रूर है कि जब भी आप टेलीस्कोपिक का इस्तेमाल करेंगे तो कहीं ना कहीं फ्रूट डैमेज होगा, दागी होगा। अब बड़ी बात आती है कि वो दागी क्यों हुआ, हमारे को कहाँ काम करने की ज़रूरत है। मुझे ये लगता है कि जो ट्रे के पेटी के अंदर जो हम ट्रे का इस्तेमाल करते हैं, उसके अंदर जो डाया है डाया है, सरकार को यह ध्यान रखना चाहिए, पेटी बाहर से जो मर्ज़ी है, जो उसका डाया है, कहीं ना कहीं उसको छोटा कीजिए। ट्रे का अंदर का जो डाया है उसको छोटा कीजिए। जब वो छोटा होगा तो बड़ा फ्रूट या हाई ग्रेड उसमें अंदर एडजस्ट ही नहीं होगा। जब एडजस्ट नहीं होगा तो फार्मर जब मंडी में जाएगा तो उसका सेब डैमेज होगा, डैमेज होगा तो बिकेगा कम। इसीलिए फार्मर पर एक लगाम भी लगेगी। सरकार को जल्दबाजी में ये फैसले मुझे लगता है नहीं लेने चाहिए। प्रैक्टिकली कुछ चीजें समझनी चाहिए, फायदे नुकसान दोनों। अब मेरी लाइव स्ट्रीम में इस वक्त 600 से ऊपर के लोग जुड़े हैं। आप 600 के 600 लोग सोचिए कि हमारे पास हमारे ऑर्चर्ड में कितना परसेंट क्वालिटी एप्पल आता है। कहीं ऐसा ना हो जाए universal carton के चक्कर से हमारा फार्मर सफर कर जाए और आड़तियों और लदानियों के यहाँ पिसता चला जाए। आपको यह सोचना होगा। फ्रेश बिक्री में एक नुकसान और है, अगर आप हैवी देते हैं सेब डैमेज होता है तो जब मंडी में सेब जाता है वो दिखता नहीं है कि वो डैमेज हो चुका है, मगर जब वो आगे सात दिन की दस दिन की लोडिंग के बाद वो मंडी में पहुँचता है या रेडी वाले के पास जाता है तो कहीं ना कहीं सेब दागी होकर सड़ भी जाता है। एक छोटा सा क्यों ना हम अपनी लाइव स्ट्रीम के माध्यम से ले ले। अखिल बिक्टा जी का आया कि 60 परसेंट मेरे ऑर्चर्ड में क्वालिटी पैदा होती है। ग्रेट। अब ये देखने की कोशिश करते हैं कि साढ़े पांच सौ और छह सौ लोग में कितने लोगों के आयुष चौहान जी 25 परसेंट, चलो मैं नाम नहीं लूँगा, परसेंटेज लिख सकते हैं आप लोग कि आपके ऑर्चर्ड में कितना परसेंट क्वालिटी एप्पल है जो प्रीमियम एप्पल है, प्रीमियम एप्पल है जो आप universal carton में भर सकते हैं। हल्का सेब universal carton में कौड़ियों के दाम बिकेगा, ये आप भी समझते हैं और मैं भी समझता हूँ, और ऐसा होना है। हल्का सेब नहीं जाएगा।
Seventy five percent Rahul Tekta ji. Rahul Tekta ji का बहुत ही प्रीमियम एप्पल होता है, क्योंकि मैंने खुद देखा है, मुझे लगता है कि इनका परसेंटेज ऊपर जाता है, मगर इनकी जो एलिवेशन है वो 8000 से ऊपर की है या 8000 के आसपास। Thirty percent, twenty percent, ten percent, twenty percent, twenty percent, thirty five percent, twenty five percent, seventy percent, twenty five percent, thirty percent, fifty percent, forty percent, seventy percent, thirty percent, thirty percent, फिर से फोर्टी परसेंट। बिल्कुल राहुल तेकटा जी का जो रिप्लाई आया है एटी टू हंड्रेड है, इसीलिए आपका सेवेंटी फाइव परसेंट क्वालिटी आ रही है। Sixty percent, eighty percent. Aamir Negi ji आपका आएगा क्योंकि आप किन्नौर के अच्छे एल्टीट्यूड में रहते हैं। किन्नौर में क्वालिटी स्टैंडर्ड हमारे से बहुत बेहतर है अगर मिडल और हाइट की बात करें, क्योंकि वहां सन हावर्स ज्यादा है और अभी आपका केमिकल भी कम इस्तेमाल हो रहा है और इन्वायरमेंट आपका फ्रेंडली है वहां पे। 1200 पेटी में 500 पेटी, 40 परसेंट। अब देखिए आप, आपने कमेंट सेक्शन देखा, साढ़े पांच सौ से छह सौ, टेन परसेंट वाले भी लोग हैं। अब बात आती है कि आप मुझसे भी पूछना चाहेंगे कि मेरा क्या स्टैंड है, कि मेरे ऑर्चर्ड में कितना परसेंट क्वालिटी एप्पल आता होना। अगर मैं फ्रेंकली बात करूं, अभी रॉयल की बात हो रही है, जो मेरे ऑर्चर्ड में हाई कलर स्ट्रेन है, जेरोमाइन है, किंग रॉट है, रेड विलॉक्स है, जो भी ये सारे एप्पल है या ग्रैनी स्मिथ है, ये सारा प्रीमियम एप्पल है और इसमें क्वालिटी जो हमारी है तो मुझे लगता है कि 95% क्वालिटी प्रोड्यूस होती है हमारी नई वेराइटी में। भले वो टेस्ट के आधार पे, क्योंकि हम थोड़ा अर्ली भी तोड़ देते हैं उसको, इसलिए वो थोड़ा पीछे रह रहा है, मगर उसमें क्वालिटी है। मगर जो हमारी एप्पल इंडस्ट्री है जिसमें अभी तक मुझे लगता है कि 99% अभी तक रॉयल है, रॉयल एवर, हमेशा रॉयल, रॉयल की तरह रहता है रॉयल। तो रॉयल की अगर मैं अपने बगीचे की बात करूं तो मुझे लगता है कि जो मेरी परसेंटेज है वो कहीं ना कहीं 40 टू 50 परसेंट, बहुत ही प्रीमियम एप्पल 40 परसेंट आएगा। अगर हम उसमें 80, लगभग 70-80 परसेंट वाला भी ऐड कर दे तो कहीं ना कहीं वो 50 तक जाएगा। मुझे नहीं लगता कि 50 परसेंट से ऊपर एप्पल क्वालिटी मेरे अपने ऑर्चर्ड में भी होगा, रॉयल की अगर मैं बात, क्योंकि जो मेरी एलिवेशन है पचपन छप्पन सौ है, फिर बासठ तिरसठ सौ है, फिर ऊपर सात हजार से बहत्तर सौ है, तीन एलिवेशन में मेरे बगीचे है।
अब आप देखिए कि 50 परसेंट आपका, मुझे लगता है कि जो ये अभी पूरा 600 लोगों का एक कमेंट सेक्शन आया है तो ये जो क्वालिटी जा रही है वो 40 टू 50 परसेंट जा रही है। अब बात आती है कि जो एक्स्ट्रा बचेगा 60 परसेंट फिफ्टी परसेंट हमारा एप्पल, वो क्या रेट बिकेगा? क्या सरकार और सरकारी एजेंसी, चाहे एपीएमसी है, चाहे आड़ती है, उनके साथ मीटिंग करके, चाहे खरीदार है, क्या ये निर्धारित हो सकता है कि जो हमारा 50 टू 60 परसेंट कम क्वालिटी का सिर्फ़ कलर के आधार पे जो कम क्वालिटी का एप्पल है, क्या वो एक उसके प्राइस आप निर्धारित कर सकते हैं universal carton के अंदर के क्या बिक्री होगा? क्या उसके दाम बारह सौ रुपये पेटी के आसपास 1100 से 1200 रख सकते हैं आप जो लोअर क्वालिटी का? 1200 मुझे लगता है कि महँगाई देख के तो तेरह चौदह सौ तक जाना चाहिए, क्या वो बारह तेरह सौ निर्धारित कर सकते हैं कि इससे नीचे नहीं बिकेगा? जो हमारा प्रीमियम एप्पल है, हमारा फोर्टी परसेंट एप्पल है, वो नो डाउट कहीं ना कहीं दो हजार पच्चीस सौ या पच्चीस सौ से ऊपर के भी रेट लेगा। क्या नीचे के रेट निर्धारित हो सकते हैं? हमें ये बहुत ही चिंतन करना चाहिए और हमारे को सोचना भी चाहिए। अब बात आती है, कुछ ऐसे एरियाज हैं हमारे जो न्यू ग्रोइंग है, चाहे हमारा चौपाल क्षेत्र का मड़ाऊ ले लीजिए, नंदपुर, छाजपुर, हमारा बराल ले लीजिए आप, किन्नौर का अपर का ले लीजिए, कोटखाई के हमारे बागी रतनाड़ी के जो हाइट में है, चैथला का एलिवेशन है, जो हमारे बहुत अच्छी अच्छी वैलीज है जहाँ बहुत ज़्यादा सेब, चौहारा चौहारा की ओर जाइए आप पीछे को, चांशल के साथ लगती घाटियाँ है, वहाँ पर बहुत ही अच्छे अच्छे गुणवत्ता का सेब पैदा हो रहा है, ऐसा नहीं है। मगर अगर परसेंटेज की बात हम करें तो कहीं ना कहीं वो परसेंटेज काफ़ी कम है। इसीलिए हमारे को भेड़ चाल में भी नहीं चलना है कि किसी ने universal carton बोला या किसी ने टेलीस्कोपिक बोला, तो इस चीज़ पर हमारे को मंथन करना चाहिए कि क्या ये हमारे लिए सही है। इसका एक आप उदाहरण ये भी ले सकते हैं कि अपने गांव के अंदर जो भी हम लोग एक समाज के अंदर रहते हैं उसके अंदर आप चर्चा कीजिए तो पता कीजिए कि मुझे ये लगता है कि 80 परसेंट से ऊपर का बागवान बताएगा कि टेलीस्कोपिक में ही ठीक है। अगर universal carton की बात है तो एक देश में एक साथ लागू होना चाहिए, केजी के हिसाब से रेट निर्धारित होने चाहिए। और सबसे बड़ी बात है, सरकार और एजेंसीज क्या रंग के आधार पर बिक्री बंद कर सकती है? अगर सिर्फ टेस्ट के आधार पर बिक्री हो सकती है तो इसको पास कर सकते हैं आप। अब दूसरी बड़ी बात है, हमारी एक गलती हमारी ओर से भी कहाँ है, जहाँ सरकार अब काम कर रही है, वो है हमारा कोऑपरेटिव सिस्टम। हम लोग एक कोऑपरेटिव सिस्टम में नहीं जुड़े। जैसे आपने सुना होगा एफपीओ, जैसे आप लोग देखते होंगे पिछले काफ़ी दिनों से, मुझे भी सुनते होंगे, जुब्बा फार्म लैंड एक एफपीओ है, बहुत सारी अलग अलग ब्लॉक में एक एक एफपीओ बन चुकी है। अगर हम उस एफपीओ का हिस्सा बनते हैं और जो मार्केटिंग है और एक ब्रांडिंग के नीचे आते हैं, या जैसे हम जुब्बल फार्मलैंड के नीचे आने की कोशिश करें, वहाँ हमारे अपने ऑर्चर्ड अपना मार्का ख़त्म हो जाएगा, हम लोग अपने माल को वहाँ देंगे, वहीं पर हमारी डील होगी, कंपनीज, प्राइवेट प्लेयर, लदानी आरती जो भी आएगा वहीं पर हम बिक्री करेंगे और सामूहिक रूप से बिक्री करेंगे। एक जगह हमारी पैकिंग होगी, एक जगह हमारी बिक्री होगी और कैश पे हम बेचेंगे, उधार पे हम नहीं बेचेंगे। या गवर्नमेंट सर्टिफाइड कोई एजेंसी ऑनलाइन ऐसी आती है जहां हम बिक्री करेंगे। अगर आपको ये लगता है कि हम इन सब चीज़ों पर खरा उतर सकते हैं तो डेफिनेटली universal carton एक सक्सेसफुल इतिहास लिखेगा, अगर इन सारी चीज़ों के जवाब हमारे पास, सरकार के पास और गवर्नमेंट एजेंसीज के पास है। अगर इन बातों के जवाब सरकार और गवर्नमेंट एजेंसीज के पास नहीं है तो मुझे ये लगता है कि universal carton पे सरकार को और एजेंसीज को हाथ नहीं डालना चाहिए। ये डेंजर भी हो सकता है, क्योंकि ग्लट आता है हमारी इंडियन मार्केट में, यहाँ कोई सिस्टम नहीं है, ना तोड़ने का सिस्टम है। और दूसरी बड़ी महत्वपूर्ण बात होती है, प्रैक्टिकली बातें, गरीब ज्यादा लोग हैं, अमीर कम लोग हैं, एक बात। क्वालिटी अच्छी कम लोगों के पास है, खराब ज्यादा लोगों के पास है। एम्प्लॉय काफी लोग हैं। मैं ये बातें क्यों कर रहा हूं, जिस दिन जो एक फ्री हैंडेड पूर्णतः बागवानी कर रहा है, जो अपने ऑर्चर्ड में अपने बगीचों में है, वो कहीं ना जिसके पास लेबर की फैसिलिटी है और जिसकी अपनी मशीन है, पर्सनल मशीन ग्रेडिंग लाइन की, या उसके हाथ से भी वो करते हैं, तो वो थोड़ा थोड़ा करके तोड़ सकता है और भेज सकता है जिसके पास ये फैसिलिटी है। मगर जो एक एम्प्लॉय जो संडे या सैटरडे देखता है अपने फसल तोड़ने के लिए, या एक गरीब आदमी जो किसी और से मांग के लेबर लाता है, एक दिन के लिए, दो दिन के लिए बड़ी मुश्किल से उसको लेबर मिलती है, अगर वो लेट करता है तो जब वो बड़े काम में लग जाते हैं तो उसके पास लेबर की भी प्रॉब्लम आती है।
क्या मैं, क्या ये बातें सही नहीं है जो मैं आपसे कर रहा हूँ? आपको ये सोचना चाहिए। हमारे को इस इंडस्ट्री के अंदर छोटे से छोटे, बड़े से बड़े हर आदमी के बारे में सोचना पड़ेगा। उसके लिए पॉलिसीज बने, उसके लिए बुनियादी सुविधाएँ बने और उसके लिए अच्छे जीवन यापन की सुविधाएँ उपलब्ध होनी चाहिए। क्या ये प्रैक्टिकली बातें नहीं है या है? आपको ये सोचना चाहिए। सरकार जब तक इस सेक्टर में, हॉर्टिकल्चर सेक्टर में इन्वेस्ट नहीं करेगी, इन्वेस्ट का मतलब क्या हुआ? सरकार को यह देखना पड़ेगा कि जो हमने बागवानी प्रोजेक्ट चलाया ग्यारह करोड़ का, उसके अंदर आज तक एक अच्छा बगीचा तैयार नहीं हो पाया इतने सालों में, उसके अंदर क्वालिटी मटेरियल नहीं आ पाया। हमारे को ग्यारह करोड़ की नहीं, ग्यारह हजार या ग्यारह लाख करोड़, ग्यारह सौ लाख करोड़, ग्यारह सौ हजार करोड़, कुछ ऐसा बड़ा प्रोजेक्ट जब यहाँ इन्वेस्टमेंट होगी, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप होगा, उसमें तो फार्मर को आप टू परसेंट पे लोनिंग कर सकते हैं, उनके बगीचे को अपरूट करके हाई डेंसिटी पे हंड्रेड परसेंट डाल सकते हैं, सिंचाई की ऐसी फैसिलिटी ला सकते हैं कि हर बगीचा हर पौधा ड्रिप इरिगेशन से जुड़ जाए। क्या ये पॉसिबल नहीं है? अगर सरकार चाहे तो क्या नहीं कर सकती है? क्या सरकार की मंशाएँ क्लियर है? अगर आज तक के इस इंडिया के इतिहास को देखें तो हमारे देश के अंदर अगर सबसे ज्यादा सफर किया है तो किसान और बागवान का शोषण हुआ है हमारे देश के अंदर। सुधार की ओर है देश, कब होता है, कितने साल में होता है यह पता नहीं, होगा कि नहीं होगा यह भी पता नहीं, मगर हमारे को यह देखना पड़ेगा। कोई इंडस्ट्री आप देखते होगे, बहुत सारे आप सोशल मीडिया के माध्यम से सुनते होने, वो पहली सरकारों में भी होता था, अब की सरकार में भी होता है। अभी सेंटर में मोदी की गवर्नमेंट है, उससे पहले मनमोहन जी की सरकार थी। बहुत सारी ऐसी चीजें थी जिसका निजीकरण हुआ, जिसको विपक्ष या हम लोग जो भी बात करते बेच दिया। बेसिकली सरकारी प्रॉपर्टी कभी नहीं बिकती है। जब कोई एजेंसी, सरकारी एजेंसी घाटे में चलती है तो उसको अपलिफ्ट करने के लिए उसको निजीकरण या निजी हाथों में दिया जाता है, जहाँ उसका डेवलपमेंट होती है। आज आप देखेंगे H A L I think, अगर मैं गलत नहीं हूं, उस पर एक क्वेश्चन आया था, अगर हम सोशल मीडिया या टीवी के माध्यम से देखते थे, आज वो इंडियन आर्मी के लिए हेलीकॉप्टर या विमान बनाने लगी है, तो उसका स्तर बढ़ा है।
सेम ऐसे ही हमारा हॉर्टिकल्चर की इंडस्ट्री है। जब तक यहाँ इन्वेस्टर नहीं आएँगे, तब तक प्रॉब्लम ज्यों की त्यों रहेगी। आज याद करिए आप, जब कृषि कानून आया था, तीन कृषि कानून, वहाँ भी मैंने एक लाइव सेशन किया था, उसमें मैंने बताया था, कुछ एक कमियाँ है कृषि कानून में as a apple grower as a horticulturist मगर जो हम मिस कर गए वो टेक्नोलॉजी और इंफ्रास्ट्रक्चर जो कि प्राइवेट प्लेयर ने यहाँ डेवलप करना था, जो टेक्नोलॉजी यहाँ प्राइवेट प्लेयर्स ने लानी थी, वो यहाँ पर नहीं आई और ना आएगी। बहुत समय लगेगा अपने एंड पे। आज फार्मर खुद पौधे इंपोर्ट कर रहा है, खुद और खुद ऑटोमेशन लगा रहा है, खुद ट्रेलिस लगा रहा है और खुद बागवानी कर रहा है बिना आ, सरकारी सपोर्ट के। हमारे लोग बहुत ही आला दर्जे का काम कर रहे हैं और बेहतरी की ओर जा रहे हैं। कुछ कमियाँ हो सकती है उसमें, गलतियाँ हो सकती है, वो सेपरेट इशू है। तो इसीलिए सरकारों को यह सोचना चाहिए कि इस इंडस्ट्री को कैसे हम अपलिफ्ट करें। हमारे को धरातल पर बातें सोचनी होगी, देखना होगा। अदरवाइज जो हमारी एप्पल इंडस्ट्री है वो जो खत्म होने की ओर जा रही है, चाहे किसी भी वे में लीजिए, इन्वायरमेंटली ले लीजिए, वैरायटियों की दौड़ में ले लीजिए, गलत प्रैक्टिस से ले लीजिए, यहाँ हमारा सॉइल का स्ट्रक्चर जो टोटल खराब हो चुका है, इतने ज़्यादा केमिकल हमने इस्तेमाल कर दिए हैं, अत्यंत अंधाधुंध, तो कहीं ना कहीं हमारा जो सफ़र है बागवानी का वो पीछे छूटता जा रहा है। हमारे को इन सब विषय को सोचना चाहिए, गहन चिंतन करना चाहिए और प्रैक्टिकली सरकार को, एजेंसीज को और हमारे को सोचनी चाहिए क्या बात करनी है, क्या नहीं करनी है, क्या ये प्रैक्टिकली है। ये मेरी अपनी सोच थी जो मैंने आपको आज सोशल मीडिया के माध्यम से, लाइव के माध्यम से साझा करी। मगर अब हमें ये देखना होगा कि सरकार क्या स्टैंड करती है। मगर मुझे ये ज़रूर लगता है कि चुनिंदा 50 लोग निर्धारित नहीं कर सकते सरकार के साथ बैठ के कि इंडस्ट्री कैसे चलेगी, क्या करेगी। सरकार को एक सिस्टम बनाना पड़ेगा, हर फार्मर की तक पहुँचने की ऑलमोस्ट जैसे इलेक्शन होते हैं लगभग 50 टू 60 परसेंट आम फार्मर का उसमें मत होना चाहिए। ये ऑनलाइन भी हो सकता है। सरकार अगर चाहे, आप देखिए इलेक्शन टाइम में एक फोन आता है कि फलानी पार्टी की आज रैली है, फलानी पार्टी ने ये किया, आप इस फलानी पार्टी को वोट दीजिए, सारा IT cell बिठा देती है सरकार अपने चुनाव प्रचार में, अरबों खरबों रुपए खर्च कर देती है। क्या सरकार यहाँ पर IT cell के माध्यम से, आज आप देखिए किसान हर फ़ोन नंबर आधार कार्ड से लिंक्ड क्या प्रदेश सरकार के पास नहीं अवेलेबल होगा? क्या सरकार हर आदमी को अपनी IT cell के माध्यम से कांटेक्ट नहीं कर सकती है कि जी आपका क्या विचार है universal carton के बारे में या किसी भी अन्य चीज़ के बारे में? Universal carton की ही बात नहीं है। तो जब भी आपको कोई पॉलिसी बनानी है, सरकार को यह देखना पड़ता है। हाँ, ये ज़रूर होता है कि कुछ चुनिंदा लोग प्रतिनिधित्व कर सकते हैं सरकार के सामने अच्छे बुरे का। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो सरकार की आवाज़ें, सरकार के पास आवाज़ उठाने के लिए हर आम आदमी नहीं जा सकता। उसके लिए एक संगठन की ज़रूरत है। वो हमारी एनजीओज हो सकती है, चाहे हमारी फ्रूट एफपीओज हो सकती है, कोई भी हो सकती है। तो क्या सरकार ऐसा नहीं कर सकती है? अब यह देखना पड़ेगा कि जो वर्तमान की प्रदेश सरकार, क्योंकि हमारे को इससे उम्मीद है, क्योंकि लोगों ने उम्मीदों पर वोट दिए थे, तभी पिछली सरकार को बाहर का रास्ता दिखाया था। सत्रह में से चौदह सीटें इस सरकार को मिली थी। तो हम इस सरकार से भी उम्मीद कर सकते हैं, हमारे हॉर्टिकल्चर मिनिस्टर जगत नेगी जी से भी हम उम्मीद कर सकते हैं, और हमारे देश के, सॉरी, प्रदेश के यशस्वी मुख्यमंत्री से भी उम्मीद कर सकते हैं, और हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी से भी हम उम्मीद कर सकते हैं कि क्या वो लोग भी प्रदेश सरकार के साथ कोऑर्डिनेशन करके हमारे लिए बेहतर सुख सुविधाएँ दे सकती है कि नहीं दे सकती। ये बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन मार्क थे जो मैं आपसे साझा करना चाहता था, इस पे अपने विचार व्यक्त करना चाहता था। उम्मीद है कुछ लोग एग्री हुए होंगे, कुछ लोग डिसएग्री हुए होंगे, मगर मैं बड़ा प्रैक्टिकली आदमी हूँ, ये मेरे अपने विचार है, ज़रूरी नहीं आप इसको सुनिए, आप इसको मानिए। अगर आपको लगता है कि ये विचार सही है तो आप वीडियो को शेयर कीजिए, टैग कीजिए, और शायद कहीं ना कहीं अगर सरकार तक ये बात पहुंचती है तो शायद हम एक बेहतर भविष्य की ओर अग्रसर हो सकते हैं और हमारे कदम बेहतर भविष्य की ओर बागवानी में बढ़ सकते हैं। इन्हीं शब्दों के साथ मैं आप लोगों से आज के लाइव सेशन से जाने की इजाज़त चाहूँगा। जय हिंद, जय हिमाचल, जय बागवान।